आज की वीडियो में हम बात करेंगे जैसे कि हमारा जो आज की वीडियो का टाइटल है कि क्या डेली निवस्टी अब नहीं खुलेगा उसके इसाब से ही तो वीडियो के एंड तक मैं आपको एक्स्पेंड करूंगा कि क्या अभी सिनेरियो बनकर आ रहा है और क्या चांसी से आपके college reopening क्या या नहीं है बहुत सारे बचे देखिए ये भी कहेंगे भईया आप college reopening के बहुत जादा वीडियो बनाते हो तो देखिए हमारा काम है वीडियो बनाना तो इसलिए हम लोग ताइम टू टाइम जो भी अपडेट्स होती हैं उसके regarding वीडियो बनाते रहते हैं तो चलिए एक एक करके हम सारी जानकरी ले लेते हैं। दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को आपके एक फाइदे की बात बताने वाला हूँ। आप सभी को पता होगा कि 24 जनवरी को World Education Day celebrate किया जाता है। और इंटर्ण शाला ट्रेनिंग्स ने इसी को नजर में रखते हुए आप सभी के लिए एक केमपेन लाँच किया है वो है करो जिद आगे बढ़ने की। आप इस केमपेन को जोईन कर सकते हो और आप लोगो को जानकर खुशी होगी कि ये बिल्कुल free of cost है आपको इसके लिए कोई पैसा पे नहीं करना है और जब आप ये केमपेन अटेंड करोगे तो आपको लगेगा कि हाँ हमने कुछ productive आज सीखा है हमने कुछ अच्छा सीख को मिलेगा उनका जो भी स्टोरी रहा है वो आपको जानने को मिलेगी उसके बाद जो सबसे बड़ा और सबसे अच्छा मुझे यहां पे चीज लगा वो है आपका counseling sessions उसके बाद आपको यहां पे देख सकते हैं बहुत सारी चीज़े हैं जैसे कि आप python के बारे में अगर session भी join कर सकते हो यहां पर आपको register करने के लिए क्या करना होगा जिस्ट आपको register नाव पर क्लिक करना है और क्लिक करते हैं यहां पर आपको कुछ details आपको फिल करनी है link description box में है and register कीजिए free of cost है बहुत कुछ सीखने को मिलेगा definitely सीखिए सब कुछ online है सब कुछ बंद है तो कि इस semester जो है आपके college reopen हो जाएंगे कोई चांस नहीं है इसलिए आप लोग जो है अपनी पढ़ाई पर focus कीजिए और exam की preparation करना शुरू कर दीजिए because आप लोग के exam भी बहुत ज़ग नजजदीक है हो सकता है कि maybe second semester से खुल जाए college लेकिन मैं आपको यह बता दिना जाता की जो की मतलब जिनके साथ बहुत ज़दा अत्याचार हुए जिन्होंने अपनी प्लस टू भी जो है जो की काफी important होता है बच्चों के लिए वो भी online गुजारी है और college के दो साल भी अभी तक online गुजार चुके हैं तो दिखिए उन बच्चों कमी मैं यहां पर कहना चाता है बहुत ज़दा लॉस हुआ है बच्चों का लेकिन हमारी government और हमारे डेली नुश्टी का administration इस चीज़ को नजर अंदाज कर रहा है कि किस तरीके से हमारी जो युवा पीडी है वो पीछे जा रही है किस तरीके से बच्चों का जो है नुकसान होते हैं फाइनल यह स्टू से एक वेब नहीं आती लेकिन अभी इंडिया में अगर बात करें और खास्तों पर हम अगर देली में बात करें तो कोविड के सिस बहुत ज़दा हाई लेवल पे हैं तो मुझे नहीं लगता कि डेली निवस्टी जो कि अल्रेडी बहुत ज़दा सुस्त administration लेकर बैठा है व इस semester तो बिल्कुल भी चांसीद नहीं है आपके college reopening का यह एक बहुत कड़वा सच है लेकिन इस चीज को आपको accept करना ही पड़ेगा बाकि अगर कोई इसके regarding update आती है तो मैं वीडियो बनाकर आप लोगों को बता दूँगा देखिए यह सब चीजे मैं इसलिए बोल रहा अच्छा था जब college को reopen किया जा सकता और एक पूरा semester जो है वो बच्चों को offline पढ़ाया जा सकता था उस टाइम देली ने अपने दर्वाजे बंद रखे और फिर बोलने कि हम जैनुवरी से खोलेंगे तो फिर जब जैनुवरी में खोलने की बात आई तब तक भी आगी तो इस तरीके की चीज़े जो है वो देली नुश्टी के अंदर होती है और होती रहेंगी बिकाज प्रशाशन जब तक जाग रुक नहीं होगा प्रशाशन जब तक बच्चों के बारे में नहीं सोचेगा तब तक ये college जो है वो नहीं खुलने वाला है तो दोस्तों आशा करत तुझ तक ये जढ दोस्तोंग ध्र भाइब तक जो सके घचरने खुलने है प्रशाशन जब तोस्तों के लिए .